नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ वृश्चिक लगन व मिथुन राशि के लिए फरवरी 2022 का राशिफल। वृश्चिक लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जन्म कुंडली में ये जो पहला भाव है, इसमें आठ नंबर का अंक लिखा है, इसका अर्थ है आपका वृश्चिक लगन है। चंद्रमा अगर अष्टम में बैठा है तीन नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मिथुन राशि। यानी अगर आपका कॉम्बिनेशन वृश्चिक लगन व मिथुन राशि का बनता है तो ये वीडियो आपके लिए है। वृश्चिक लगन और मिथुन राशि के लिए फरवरी का माह कैसा है? मेरे हिसाब से फरवरी के माह को अगर देखा जाए तो वृश्चिक लगन और मिथुन राशि के लिए कैरियर में आगे बढ़ने का समय है, कैरियर के लिए बेहतर समय है। आपको फरवरी के माह में कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और ये समय ऐसा है कि जब आपको भाग्य का साथ रहेगा, भाग्य आपका बली रहेगा। वृश्चिक लगन से अगर हम बात करें तो ग्रहों की पोजीशन इस बात का संकेत दे रही है कि आप देखिए पंचमेश गुरु जो है वो केंद्र में बैठे हैं और उनकी दशमेश सूर्य के संयुति है। दशमेश सूर्य अपने ही भाव को देख रहे हैं, जो इस बात का संकेत है कि काम को लेकर आपको फरवरी के माह में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। अगर आपको कोई परेशानी चल रही थी तो फरवरी के माह में दूर होगी। काम के लिए आपके लिए बेहतर समय है। आपको फरवरी के माह में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आपके जो लोगों से सोशल कनेक्टिविटी है, लोगों से जो सामाजिक संपर्क है, उसका लाभ आपको फरवरी के माह में मिलेगा कि अगर आपको कोई काम में किसी की मदद की ज़रूरत थी तो वो काम आपका आसानी से हो जाएगा। भाग्य का आपको साथ रहेगा, भाग्य आपका बली रहेगा, इसलिए जो मेहनत करेंगे उसका रिजल्ट मिलेगा। फाइनेंस की बात करें तो धन के लिए माह आपके लिए अच्छा जाने वाला है। अगर आपको कहीं से धन आने की उम्मीद थी तो फरवरी के माह में आपको लाभ रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ अब हम बात करते हैं कि फरवरी के माह में कैरियर सही है, फाइनेंस सही है और भाग्य भी आपका सही है, लेकिन उसके साथ साथ फरवरी के माह में कुछ सावधानी की भी जरूरत है। पहली सावधानी कुटुंब। अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो ध्यान रखिए फरवरी के माह में सदस्यों में किसी प्रकार का कोई तनाव या गलतफहमी ना हो। दूसरी सावधानी रखिए दाम्पत्य जीवन को लेकर, क्योंकि लगन और सप्तम भाव राहु केतु के अक्ष में है और मिथुन राशि से सप्तम भाव पे मंगल व शुक्र की युति है, जिसमें मंगल जो है केतु अधिष्ठित राशि के स्वामी है और षष्ठेश हैं और शुक्र जो है राहु अधिष्ठित राशि के स्वामी हैं। यानी मंगल और शुक्र में केतु और राहु के गुण आ गए, इसलिए दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की लापरवाही मत करिएगा। दाम्पत्य जीवन में सावधानी, साथ ही साथ अगर आपका व्यापार पार्टनरशिप में चलता है तो ध्यान रखिए पार्टनर से किसी प्रकार के संबंध ना खराब हो। अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो फरवरी के माह में उसमें सावधानी रखने की जरूरत है। मंगल आपके वाणी भाव में विराजमान है और द्वादश शुक्र के संग बैठा है, तो वाणी का इस्तेमाल बहुत सोच विचार कर, कोई ऐसा ना हो कोई आप ऐसा बात कह दें कि बनता हुआ काम बिगड़ जाए। इसके अलावा वाहन को भी सावधानी से चलाइएगा, वाहन की गति को नियंत्रित रखिएगा, क्योंकि मंगल की दृष्टि अष्टम भाव पर है, ऐसा ना हो कि किसी प्रकार की वाहन दुर्घटना हो जाए। वृश्चिक लगन और मिथुन राशि में मिथुन राशि पर इस समय शनि की ढैया चल रही है और मिथुन राशि से अभी अष्टम भाव में सूर्य के संग शनि चल रहे हैं। सूर्य पिता का कारक है। सूर्य का अष्टम में चलना और शनि की ढैया होना इस बात का संकेत है कि फरवरी के माह में पिता के स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि पिता के स्वास्थ्य को लेकर किसी प्रकार की टेंशन ना हो जाए। तो ये आपको कुछ सावधानी रखनी है। कैरियर के लिए समय सही है, लेकिन दाम्पत्य जीवन में, फैमिली लाइफ में, कोर्ट केसेस में और पिता के स्वास्थ्य को लेकर आपको सावधानी रखनी पड़ेगी फरवरी माह में। उसमें किसी प्रकार की लापरवाही मत करिएगा। वैसे वृश्चिक लगन है मिथुन राशि के लिए फरवरी का माह साठ परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। अब ये साठ से पैंसठ भी हो सकता है, बशर्ते आपकी दशाएं शुभ हों। दशाएं कब शुभ होंगी? जब आपकी जब आपकी भाग्येश चंद्रमा की, दशमेश सूर्य की या पंचमेश गुरु की, गुरु सूर्य या चंद्रमा की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो वो आपके लिए शुभ रहेगी। तब ये गोचर आपको साठ की जगह पैंसठ का भी रिजल्ट दे सकता है। लेकिन अगर दशाएं कुछ नेगेटिव हुई, जैसे दशाएं आपकी अष्टमेश बुध की या द्वादश शुक्र की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो ये गोचर आपके लिए थोड़ा सा नेगेटिव हो जाएगा। तब ये गोचर आपको साठ की जगह पचपन परसेंट तक रिजल्ट देगा। तो मेरा ये मानना है कि वृश्चिक लगन और मिथुन राशि के लिए फरवरी के हिसाब से एक बेहतर समय है। कैरियर में उनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उनको अपने दाम्पत्य जीवन की और अपने परिवार के पिता के स्वास्थ्य की इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं अगर इनमें कोई प्रॉब्लम हुई तो इसका इफेक्ट उनके कैरियर पर भी पड़ेगा। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।